नमस्कार, पाठ का नाम है उपभोक्तावाद की संस्कृति, लेखक हैं श्यामाचरण दुबे। कक्षा नौ की Kshitij पाठ्य पुस्तक का ये पाठ है। इसमें लेखक ने जो है ये एक निबंध है और इसमें लेखक आज उपभोक्ता के ऊपर जो बाज़ार की पकड़ है, उसके बारे में समाज के ऊपर जो बाज़ार की पकड़ हो गई है, जो दिखावे की संस्कृति एक बढ़ती जा रही है और हम लोग जो है चमक दमक की जो संस्कृति के पीछे भाग रहे हैं कि चमक दमक ही सब कुछ है जीवन की, उसके बारे में खुलकर कुछ बातें बोली हैं। लेखक बोलते हैं कि आज सुख की परिभाषा ही बदल गई है। सुख का मतलब है उपभोग, यानी कि भोगना, चीज़ों को चीज़ों का सुख भोगना ही मतलब जीवन का सार बन चुका है और यह जो है पूरी स्थिति ही इस प्रकार से बदल चुकी है, सुख की परिभाषा बदल चुकी है आज। और अनजाने में जो है जो उत्पाद हमारे लिए बने हैं, बल्कि हम उस बाज़ार जो कि हमारे लिए बना है, उसके प्रति हम जो है इस प्रकार से हो गए हैं कि हमारा समाज जैसे दिखावे की संस्कृति में जो इतना लिप्त होता जा रहा है तो ऐसा लग रहा है कि बाज़ार हमारे लिए नहीं, बल्कि हम बाज़ार के लिए बने हुए हैं। लेखक कहते हैं कि आज अगर एक छोटी सी चीज़ भी चाहिए, एक टूथपेस्ट का उदाहरण देते हुए वे कहते हैं कि आप बाज़ार में टूथपेस्ट लेने जाएँगे तो आपको दसियों तरह के टूथपेस्ट मिल जाएँगे, यानी कि ये बाज़ार जो है एक चीज़ की जो है ब्रांड जो होते हैं, जैसे बोला गया है तो दस प्रकार के मतलब उससे भरे हुए हैं, जिसमें हर एक में आपको अलग से खूबी बताई जाती है कि किसी में, मान लीजिए आप एक टूथपेस्ट लेने गए तो किसी में नीम बबूल के गुण हैं और कोई मसूड़ों को मज़बूत करता है, किसी में नमक है, किसी में कोई दांतों को चमकीला बनाता है, कोई मुँह से दुर्गंध हटाता है, यानी कि इस तरह की चीज़ें। तो मतलब फिर उसके बाद में अगर आपने अच्छा सा पेस्ट अपने लिए चुन लिया तो फिर ब्रश भी अच्छा होना चाहिए, यानी कि आजकल ब्रश के भी इतने सारे जो है प्रकार हो चुके हैं कि आ, मतलब कहने का मतलब ये है कि उपभोक्ता जो है इनके शिकंजे में एक तरह से फंसता जा दैनिक उपभोग की सभी चीज़ें जो है वो अलग अलग तरह की मतलब अलग अलग गुणों के साथ, बखान के साथ कई तरह के ब्रांड जो हैं बाज़ार में उपलब्ध हैं। तो इस तरह से वे साबुन, पेस्ट, ब्रश वगैरह सबका उदाहरण देते हैं। आगे लेखक बोलते हैं कि दैनिक उपभोग की चीज़ों को छोड़ दिया जाए तो कपड़ों पर आ जाइए। कपड़ों फ़ैशन नित नया बदल रहा है, उसके अनुसार आपको समाज में अपनी हैसियत बनाए रखने के लिए फ़ैशन के अनुसार चलना पड़ता है। घड़ी अब समय दिखाने की चीज़ नहीं रही है, बल्कि फ़ैशन दिखाने की चीज़ रह गई है। तो उसके लिए आप जहाँ तीन चार सौ रुपए की घड़ी से काम चल सकता था, वहाँ पर आजकल पचास साठ हज़ार से लेकर एक लाख रुपए तक की घड़ियाँ भी बाज़ार में मिल जाएँगी। आज विवाह भी घर पे ना करके लोग पाँच सितारा होटलों में करना पसंद करते हैं। अस्पताल जो है तो बड़े बड़े अस्पतालों में जाएँगे लोग और वहाँ की सुख सुविधाओं के अनुसार मतलब वहाँ के जो सुख सुविधाएँ मिलती हैं उसके अनुसार वहाँ खर्चा भी उतना ही होता है। और जिस प्रकार से बड़े बड़े पब्लिक स्कूल सब जगह खुल गए हैं तो इस तरह की चीज़ें मैं कहते हैं कि भारत में जो है इस तरह की स्थिति आ गई है कि एक कंडीशन ऐसी भी आ जाएगी कि अमेरिका और यूरोप जैसे देश हैं जहाँ पर मरने से पहले आप अपने अंतिम संस्कार और इनका जो कीमत देकर अपने अंतिम संस्कार का प्रबंध कर सकते हैं, क्योंकि वहाँ का समाज इतना खंडित हो चुका है कि वहाँ पर व्यक्ति को ये पता नहीं होता है कि मरने के बाद उसका अंतिम संस्कार भी कोई करेगा या नहीं तो वहाँ पर यह भी व्यक्ति अपने जीते जी ही प्रबंध करके चला जाता लेखक बोलते हैं कि यदि इसी प्रकार से उपभोक्तावाद बढ़ता रहा तो भारत में भी ये स्थिति आने में देर नहीं लगेगी। और वे कहते हैं कि यानी कि मतलब जो प्रतिष्ठा को हम जिन, इन चीज़ों से जोड़कर आजकल देखने लगे हैं और यही वजह है कि समाज का अधपतन होता जा रहा है। हमारे लिए वैल्यूज़ कोई मायने नहीं रखती हैं, बल्कि हमने क्या पहना है, किस प्रकार का पहना है, किस तरह की चीज़ें हम इस्तेमाल करते हैं, इन्हीं चीज़ों से हमारे जो व्यक्तित्व की पहचान रह गई। लेखक बोलते हैं कि एक थोड़ा विचार इस कंडीशन पे किया जाए कि ऐसा क्यों हो रहा है भारत के समाज में तो वे कहते हैं कि आ, हम जो है पश्चिम की जो संस्कृति है उसका अंधाधुंध अनुकरण कर रहे हैं और आधुनिकता के झूठे प्रतिमान जो है अपने जीवन में स्थापित करते जा रहे हैं। प्रतिष्ठा की एक जो अंधी दौड़ लगी हुई है उसमें हमने अपने आप को शामिल कर लिया है। आज समाज में नियंत्रित शक्तियाँ जो हैं वह बदल चुकी हैं। पहले जो है समाज में नियंत्रक शक्तियाँ हुआ करती थी जो समाज की गठन हुआ करता था वह इस प्रकार का हुआ करता था, परंतु आज हम छद्म आधुनिकता का आवरण ओढ़कर जो है अपने संस्कारों को और अपनी संस्कृति को भूलते जा रहे हैं। और हमारा जो समाज है वह दूसरे के द्वारा, दूसरी संस्कृति के द्वारा जो है निर्देशित हो रहा है। इसकी वजह से हमारी मानसिकता भी जो है वो धीरे धीरे बदलती जा रही है और हम एक सम्मोहन की स्थिति में आ चुके हैं। वह कहते हैं कि इन सभी प्रोडक्ट्स का जो है असल जीवन में इनकी वजह से जीवन में कोई किसी प्रकार की किसी प्रकार के चिप्स या शीतल पेय या किसी तरह के आधुनिक खान पान से या आधुनिक चीज़ों से किसी भी प्रकार से समाज का भला नहीं होता है, बल्कि तो समाज में वर्गों के बीच में दूरी बढ़ती जा रही है, क्योंकि आज आप किस प्रकार की चीज़ें इस्तेमाल करते हैं, आप कैसा जीवन जीते हैं, उसी से आपका वर्ग निर्धारित होता है। आगे लेखक की स्थिति पर चिंता जताते हुए कहते हैं कि यह हमारी समाज की नींव को पूरी तरह से हिला रही है और ये एक बहुत बड़ा खतरा है इस प्रकार की जो आ, सोच और जो इस प्रकार की दिशा में जो हम चलते जा रहे हैं और यह भविष्य के लिए एक बहुत बड़ी चुनौती बनकर उभर रही है। तो यहाँ यह निबंध खत्म होता है। धन्यवाद।